देखिए बड़ा अच्छा सवाल है। आ, ये आया था आज जो फेडरल का पेपर हुआ था उसमें कि छः गेस्ट रूम है, तीन गेस्ट हैं, तो बताओ प्रोबेबिलिटी क्या होगी होने की। अब देखो एक बात सुनो, बल्कि छः अगर गेस्ट रूम है, ठीक है, तो नीचे तो छः का फैक्टोरियल आ जाएगा, ऊपर क्या आ जाएगा जनाब? पहले गेस्ट का चांस है कि वो छः रूम में आए, दूसरे गेस्ट के लिए पांच रूम अवेलेबल हैं, तीसरे रूम के लिए चार गेस्ट। तो ये six into five into four, आगे पीछे हो जाए मल्टीप्लाई में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिक्स फैक्टोरियल को हम पूरा खोलेंगे, कहाँ तक खोलेंगे? वन तक। तो ऑब्वियस सी बात है वन से अगर आप मल्टीप्लाई ना भी करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखो ये फोर फाइव सिक्स कैंसिल हो जाएगा, ऊपर वन बचेगा, नीचे थ्री टू ज़ा सिक्स, आंसर आएगा वन अपॉन सिक्स, और यही हमारा बच्चों आंसर है। ठीक है बच्चों, फिर देख लो ये वन अपॉन सिक्स क्यों, six into four into five ये सब आपस में कैंसिल आउट हो जाए। There are ten competitors in a race for three prizes, in how many ways can prize be given? यानी दस कॉम्पिटिटर है और तीन प्राइज है, तो कितने वेज में प्राइस गिवन हो सकता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो dare dare dare, first prize के लिए कितने कॉम्पिटिटर हैं? पूरे के पूरे दस। सेकंड प्राइज के लिए कितने रह जाएंगे? वेल नाइन। थर्ड प्राइज के लिए कितने रह जाएंगे? वेल एट। एट नाइन से कितना होता है? Seventy two. Seventy two ten ज़ा सेवन ट्वेंटी। तो आंसर हो जाएगा सेवन ट्वेंटी वेज। बच्चों देखो फोर सेवन थ्री फोर्टी यहाँ पे मौजूद है, six five two forty two मौजूद है, nine four three sixty three है, एट फाइव सिक्स और यहाँ पूछ रहे हैं। तो देखो डेयर, अब थोड़ी सी दो तीन बातें, क्या इन तीनों के एडिशन से ही आ रहा है, तीनों के मल्टीप्लिकेशन से ही आ रहा है, या दो को ऐड करके थर्ड से मल्टीप्लाई करके आ रहा है? तो देखो यहाँ कुछ ऐसा ही हो रहा है, सेवन और थ्री का सम टेन होता है, टेन फोर ज़ा फोर्टी होता है, फाइव और टू का सम सेवन होता है, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू होता है, फोर और थ्री का सम सेवन होता है, मल्टीप्लाई नाइन से करो सिक्सटी थ्री होता है, फाइव और सिक्स का सम अलेवन होता है, एट से मल्टीप्लाई करो एटी एट होता है।